नमस्तेकार और आजम कड़े हैं इंडियन रिक्षा के सामने जिसका नाम है महिंदरा E-Alpha Mini 2017 में लॉंच हुआ था और ये फिर्स जन्वेशन वेरियंट आप देख रहें सिर्फ एलेक्ट्रिक में एक ही मॉटल आता है जिसकी कीमत है ओन रोड 1,35,000 रुपीज फाइव सीटर है E-Alpha महिंदरा के फ्यूचर आफ मॉबिलिटी विजन के अंडर बनाया गया है E-Alpha लोगों के इंट्रा सिटी मॉवमेंट के लिए बेस्ट है E-Alpha E-Alpha में E का फुल फॉर्म है इलेक्ट्रिक और ये हैलो जन हेड लैंप महिंदरा का लोगो E-Alpha मीनी का स्टिकर महिंदरा का स्टिकर सिंगल वाइपर मिलेगा आउटसाइड मिरर क्लोजड बॉड़ी डिजाइन है 2.7 मिटर लेंथ है 1.7 मिटर हाइट है और 760 केजी ग्रॉस वेट है E-Alpha का आगे 10 इंच के स्टील वील्स मिलेंगे आगे पीछे ड्रम ब्रेक्स हैं पीछे 12 इंच के स्टील वील्स मिलेंगे ये रेड गलर आप देख रहे हैं ब्लू, वाइट, येलो और ग्रीन कलर का भी ऑप्शन है फ्लीट टेक्सी ऑपरेटर्स और थ्री वील ओनर्स के लिए कमाई का बढ़िया साधन है ये इलेक्ट्रिक रिक्षा ये टेल लैंप E-Alpha गस्टीकर, महिंद्र अगस्टीकर पीछे लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन मिलेंगे और आगे टेलेस्कोपिक हाइड्रॉलिक शॉक एब्जॉर्बर मिलेंगे कम डाउन पेमेंट और शांदार EMI ओफर्स भी महिंद्रा देती है E-Alpha पे E-Alpha लेने के लिए पुलीस वेरिफिकेशन भी काफी जरूरी है 60 मिनेट में फास्ट सर्विस गैरेंटी है E-Alpha पे वन लैक किलोमेटर से ज्यादा टेस्ट करके बनाई है महिंद्रा ने E-Alpha स्ट्रॉंग बाडी, सस्पेंशन और चैसी हैं 6 मन्स की फ्री मेंटेनेंस मिलेगी E-Alpha पे Alpha नाम से महिंद्रा के पैसेंजर आटो रिक्षा और पिकप आटो रिक्षा भी आते है और ऐसे दिती हैं पीछे के सीट्स विनायल अपॉल्स्ट्री है ब्लैक विनायल अपॉल्स्ट्री वाटरप्रूफ कैनोपी है यह स्पेर वील और यह कंट्रोलर यह है 48 वोल्ट 120 अमपर आर की बैटरी 1000 वाट ब्रशलेस डीसी मोटर के साथ वन हॉर्स पावर है थ्री एनेम टॉर्क है लगबग आठ घंटे में फुल चार्ज होगी और फुल चार्ज पे चलेगी 85 किलोमेटर 25 किलोमेटर पर आर की टॉस स्पीड है गाड़ी पे दो साल की वारंटी और एक साल की फ्री बैटरी रिप्लेस्मेंट महिंद्रा देती है यह अलफा पे और एसित की आगे की ड्राइवर सीट और यह डैशपोर्ड रैड हैंडल बार है ब्लैक डैशपोर्ड है और यह ब्रेक मेकैनिकल केबल टाइप पार्किंग ब्रेक है आई यह रिक्षाउन कर लेते है और यह इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर डिजिटल यह दिखाएगा ट्रिपमेटर और कई चीज़ है और यह ब्रेक और यह हॉन का बटन लाइट के कंट्रोल डिफ्रेंशल के थुरू डारेक्ट ट्रांस्मिशन है लो, मीडियम, हाई, ड्राइब मोड्स है यह एक्सलेरेटर यहाँ थोड़ी स्पेस ही गई है यहाँ पर भी उपर स्पेस है साइड में भी स्पेस है और यह लाइट के कंट्रोल वाइपर के कंट्रोल और यह सारी लाइट्स आन हो गई है दो साल की वारेंटी मिलती है इस गाड़ी पर महिंद्रा द्वारा और यहाँ से बैटरी निकाल सकते हैं रेप्लेस करने के लिए और यह है महिंद्रा ट्रियो यारी इलेक्ट्रिक थ्री वीलर इसकी कीमत है और रोड टू लाइक ट्वाइट थाजन रूपीज इसमें फॉर्टीएट वोल्ट की लीथियम आयन बैटरी है जिसकी है 2 होर्स पावर 19 अनेम टॉर्क और यह 2 आर 30 मिनिट में फुल चार्ज हो जाता है और यह फुल चार्ज पे चलता है 130 किलोमेटर और 25 किलोमेटर पर आगे टॉप स्पीड है एक सिंपल ट्रियो मॉडल भी आता है वो फुल चार्ज पे चलती है 170 किलोमेटर और यह यारी मॉडल आप देख रहे है इसकी बैटरी की 5 साल से ज्यादा की लाइफ है और 3 साल की वारेंटी बैटरी पे महिंदरा देती है री जेनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम है जिसमें ब्रेक लगाते ही एनरजी बैटरी में सेव हो जाएगी 275 केजी का कर्ब वेट है और यह इंस्टूमेंट क्लस्टर आन हो गया है 50 पैसे पर किलोमेटर का खरचा है ट्रियो को चलाने का यह अलफा से महंगा आता है ट्रियो और यह इंस्टूमेंट क्लस्टर है जो दिखाएगा बैटरी लेवल चार्ज ट्रिपमेटर और स्पीडो मेटर बेहत कम आवाज और वाइब्रेशन है यह अलफा में अपने सेग्मेंट में सबसे बढ़िया गाड़ी है यह महिंद्रा उदय प्रोग्राम के अंदर दस लाग तक का एक्सिडेंट इंशुरेंस और कई अट्रैक्टिफ एसिलिटीज भी मिलेंगी तो कैसे लगा आपको महिंद्रा यह अलफा मीनी हमें कमेंट्स में बताइए थैंक्यू तो कैसे लगा में भी मिलेंगी हमेंे जज़ को अलफा मेंद्राइब कर दो कमेंट्स लागा तक कर आदाएब कर दो कर दो दूब को मैंद्राइए इंब को अलफा